आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
किसी पदार्थ के एक टुकड़े का वैद्युत प्रतिरोध ताप बढ़ाने पर तेजी से कम होता है तो टुकड़ा जिस पदार्थ का बना है वह पदार्थ कौन सा है, ये हमको विकल्प में देखकर बताना है। विकल्प में हमको मान दिए गए हैं क्या क्या कि ये चालक है जो पदार्थ है वो, या फिर कुचालक है, या अर्धचालक है, या अतिचालक है, ठीक है। तो दोस्तों पदार्थ जो है उसका एक टुकड़ा ले लिए हम, ठीक है। अब इसका जो वैद्युत प्रतिरोध है वो बढ़ रहा है। कैसे बढ़ रहा है? उसका वैद्युत प्रतिरोध, अच्छा प्रश्न में हमको दिया है कि वैद्युत प्रतिरोध का मान जो है वो कम हो रहा है। कैसे? हम ताप बढ़ा रहे हैं तो वैद्युत प्रतिरोध का मान कम हो रहा है, और हमको विकल्प में दिया है चालक। तो दोस्तों अगर चालक की बात करें तो चालक में हम ताप बढ़ा देते हैं तो उसका प्रतिरोध बढ़ जाता है, क्योंकि चालक का ताप जो है मतलब प्रतिरोध जो है वो सीधे अनुक्रमानुपाती होता है ताप के, ताप बढ़ाने से प्रतिरोध का मान बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो चालक वाला विकल्प तो गलत हो जा रहा है, क्योंकि चालक में अगर हम ताप बढ़ा रहे हैं तो प्रतिरोध का मान तो बढ़ रहा है, ठीक है ना। अब कुचालक की बात कर लेते हैं, तो कुचालक की अगर बात करें, उदाहरण में क्या आता है, लकड़ी, रबड़, ठीक है, ये सब कुचालक हो जाती है वैद्युत के। तो वैद्युत तो इसमें प्रवाहित होता नहीं, वैद्युत धारा, ताप इसका कितना भी बढ़ा ले तो वहाँ वैद्युत धारा प्रवाहित ही नहीं होगी, मतलब इसका प्रतिरोध तो पहले से ही अनंत है और ताप बढ़ाने पर भी अनंत ही रहेगा, ठीक है ना। प्रतिरोध का मान लगभग अनंत हम मानकर चलते क्योंकि ये वैद्युत धारा का प्रवाह नहीं करता, ठीक है। तो इस तरीके से इसका ताप कितना भी बढ़ा ले प्रतिरोध जो है वो घटने वाला नहीं है, ठीक। तो ये विकल्प भी गलत हो गया। तीसरे विकल्प में अर्धचालक कहा गया, तो अर्धचालक क्या होता है दोस्तों? अर्धचालक ऐसे पदार्थ होते हैं जो ये कुचालक की भांति व्यवहार करते हैं। अगर तापमान कम है तो ताप हम दे दिए तो क्या हमने उष्मीय रूप में ऊर्जा दे दी, उष्मीय रूप में ऊर्जा दे दी तो ये थोड़ी बहुत चालकता दर्शाते हैं दोस्तों। और हम ताप का मान जैसे ही बढ़ाते जाए तो अर्धचालक में चालकता का मान बढ़ता जाता है। अर्धचालक की अगर बात करें तो अर्धचालक में क्या होता है, चालकता जो है वो अनुक्रमानुपाती होता है ताप का, ऐसा हम कह सकते हैं। ताप बढ़ाने से अर्धचालक की चालकता बढ़ जाती है, ठीक है। और प्रश्न में क्या दिया है कि विद्युत प्रतिरोध जो है वो ताप बढ़ाने पर तेजी से कम होता है, और हम क्या जानते हैं कि प्रतिरोध जो होता है वो चालकता के व्युत्क्रम अनुपात में होता है, मतलब चालकता बढ़ गई तो प्रतिरोध कम हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने चालकता बढ़ाई ताप बढ़ाकर और वैद्युत प्रतिरोध का मान कम हो गया। तो अर्धचालक जो है वो दिए गए प्रश्न के लिए सही विकल्प है, ठीक है, कि हम ताप बढ़ाएंगे तो वैद्युत प्रतिरोध कम हो जाएगा। और अगर बात करें अतिचालक की, ठीक है, तो अतिचालक ऐसे पदार्थ होते हैं जो चालकता बहुत दर्शाते हैं और इनका जो चालकता का मान होता है वो लगभग अनंत हम मान सकते हैं। इसके लिए प्रतिरोध का मान अगर हम देखें तो एक बटे अनंत को हम शून्य भी लिखते हैं, ठीक है। तो प्रतिरोध का मान इसके लिए हम शून्य लेकर चलते हैं। साधारणतः धातु जो है वो शून्य अंश सेल्सियस पर अगर हम लेंगे तो वो अतिचालक की तरह व्यवहार करते हैं शून्य सेल्सियस पर, ठीक है।
अब हम ताप बढ़ाते जाएँगे तो उसका प्रतिरोध बढ़ते जाएगा तो अतिचालक नहीं कहलाएगा। तो इस तरीके से अतिचालक भी दिए गए विकल्प के दिए गए प्रश्न के लिए गलत विकल्प हो जाता है। ताप बढ़ाने से अतिचालक का भी चालकता जो है घट जाता है या फिर प्रतिरोध बढ़ जाता है, ठीक है। प्रतिरोध जो है वो कम नहीं होता, प्रतिरोध तेजी से कम केवल अर्धचालकों पर होता है। ये अलग प्रकार के पदार्थ होते हैं, चालकों से भिन्न होते हैं। तो हमारा सही विकल्प हो जाएगा विकल्प क्रमांक सी। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।